कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की सिचुएशन क्या चल रही है, क्या हाल चल रहे हैं bitcoin के और क्या अपडेट्स आ रहे हैं वो भी कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। bitcoin पिछले तीन चार दिनों से टिका हुआ है बाईस हज़ार तीन सौ चार सौ के लेवल पे, इन्हीं रेंज में bitcoin ट्रेड कर रहा है। एक तरह से ट्रेडर्स को भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर रहा है bitcoin कि वो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, है ना। तो जहाँ तक आप बहुत सारे ट्रेडर्स को, बहुत सारे लोगों को क्या लग रहा है कि यहाँ से एक अच्छी खासी लॉन्ग की पोजीशन बिल्ड की जा सकती है, क्योंकि ऑलरेडी हम बहुत नीचे आ गए, पच्चीस हज़ार दो सौ से रिजेक्शन मिला हुआ है, है ना, और इक्कीस हज़ार नौ सौ तक का लो हिट किया है। लेकिन मार्केट आपसे ज़्यादा तेज़ है, है ना। जैसा आप सोच रहे हो मार्केट ने आपको किस तरह से लिक्विडेट करना है, मार्केट आपको किस तरह से लिक्विडेट करेगा, ये आपको मार्केट ही बताएगा। तो अगर आप मार्केट में हाई लेवरेज ले रहे हो और अच्छी खासी पोजीशन बिल्ड कर रहे हो कि भैया आप नीचे ट्रेड कर रहे हैं, अच्छी लेवरेज लेके यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन बिल्ड करते हैं, तो सबसे पहले तो यही कहूँगा जितनी ज़्यादा लेवरेज होगी उतनी जल्दी आप लिक्विडेट होगे, उतनी जल्दी आपका लॉस होगा। लेवरेज को कम से कम रखो और वेट करो। इक्कीस हज़ार bitcoin हमको दिखा सकता है, इक्कीस हज़ार पाँच सौ, इक्कीस हज़ार सात सौ, है ना, इस रेंज तक हम आ सकते हैं, ठीक है। उसके लिए तैयार रहिएगा। उसी के बाद हम जाए, जाएंगे फिर से पच्चीस हज़ार के करीब bitcoin जा सकता है, क्योंकि सीपीआई डेटा है, एफओएमसी की मीटिंग्स हैं, तो इनसे पहले गेम होते रहेंगे। बहुत हाई वॉलेटिलिटी देखने को मिलती रहेगी हमको जब तक ये टू इम्पॉर्टेंट डेट्स हैं, है ना। चौदह तारीख को सीपीआई डेटा आने वाला है, सात दिन रह चुके हैं यहाँ पे। जो भी सीपीआई डेटा आएगा सबसे पहले आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। तो यहाँ पे अगर आप देखो बीएनबी चल रहा है टू एटी सेवन डॉलर पे, इथीरियम फिफ्टीन सेवेंटी थ्री, कोई भी मोमेंटम नहीं है ना ही ऑल्ट कॉइन्स में, क्योंकि bitcoin भी एक तरह से रेंग रहा है, है ना, कोई बड़ा मूव नहीं आ रहा है। तो एमडीटी चल रहा है ट्वेंटी थ्री परसेंट, मैटिक चल रहा है टू परसेंट, सोलाना चल रही है हल्की सी ग्रीन में ट्वेंटी डॉलर के लेवल पे। मैं गेनर लिस्ट की बात कर लूँ तो आज सबसे टॉप लीडर जो बना हुआ है वो बना हुआ है मास्क। जी हाँ, तीस परसेंट, फोर पॉइंट वन डॉलर पे चल रहा है और तीस परसेंट के करीब प्राइस अभी ग्रीन में चल रहे हैं मास्क के। एक बार फिर से मास्क अपनी पावर दिखा रहा है। M D T twenty three percent second number, रैन चल रहा है सोलह परसेंट, जी एन एस चल रहा है पंद्रह परसेंट, लूम चल रहा है चौदह परसेंट और एच एफ टी फिर से लिस्ट में आ चुका है। बस एक मौका चाहिए एच एफ टी, जितने भी ये तीन चार कॉइन है, मौका चाहिए चौका मारने का, और मौका मिस नहीं करते गेनर लिस्ट, गेनर लिस्ट में आने का, है ना। तो एच एफ टी फिर से गेनर लिस्ट में दिख रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे crypto expo dubai के बारे में, जो कल से स्टार्ट होने वाला है। जी हाँ, आठ मार्च से लेके नौ मार्च तक चलने वाला है और कल से ये स्टार्ट हो जाएगा फेस्टिवल अरीना दुबई के अंदर। और इस इवेंट का मार्केट पे कुछ कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा ये टाइम बताएगा, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है कि जितने इवेंट्स होंगे क्रिप्टो को लेके उतना बढ़िया है। ये क्रिप्टो के इवेंट्स क्रिप्टो के लिए पॉजिटिविटी ही लेके आएंगे, है ना, और कुछ भी नहीं लाएंगे, सिर्फ पॉजिटिविटी लाएंगे, इसलिए बहुत ज़रूरी है। तो crypto expo dubai स्टार्ट हो रहा है कल से। नेक्स्ट अपडेट है shiba inu को लेके। 54 trillion Shiba Inu now in hand of world largest Ethereum whales. 54 trillion Shiba Inu Ethereum whales के पास पड़े हैं। इथीरियम वेल्स ने 600-700 मिलियन डॉलर के अराउंड यहाँ पे बाइंग कर रखी है। किसकी? shiba inu की। एक बहुत बड़े लेवल पे पूरी खेप की खेप रखी हुई है अपने पास। दूसरे नंबर पे अगर आप देखो बाकी कॉइन्स दूर दूर तक नहीं है। shiba inu की होल्डिंग एक बड़े लेवल पे और अच्छी खासी होल्डिंग है, है ना। 600 मिलियन डॉलर एक बहुत बड़ा ह्यूज नंबर होता है। करोड़ों रुपए के shiba inu वेल्स ने खरीदे हुए हैं। 54 Trillion तो ये वेल्स लेके बैठी हैं। ये ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है shiba inu के लिए, है ना, shiba inu लवर्स के लिए। तो जब ये जब ये shiba inu का प्राइस स्काई रॉकेट होगा तो आप खुद इमेजिन कर सकते हो वेल्स का पैसा कितना गुना होने वाला है। ये 600 मिलियन डॉलर से वेल्स कितना बनाने वाली हैं। जब वेल्स बनाने वाली हैं तो वेल्स के साथ साथ हम और आप भी बनाने वाले हैं। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लगता है टाइम, टाइम देना पड़ेगा। shiba inu का भी पंप आएगा, अच्छा खासा पंप आएगा। टाइम आने दो, वेट करो, और जिसके अंदर वेट एंड पेशेंस है उसी को अच्छे रिजल्ट देता है मार्केट। नेक्स्ट अपडेट है bitgert की तरफ से। bitgert को लेके पार्टनरशिप अनाउंसमेंट है। Metaverse Moon to integrate Bitgert chain, back to back partnerships. ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है और बहुत अच्छी बात है, नहीं रुकना चाहिए। bitgert चेन को लेके bitgert की बहुत सारी पार्टनरशिप्स हो चुकी हैं, बहुत सारी हो रही हैं और आगे भी बहुत सारी हो, हो सकती हैं। तो एनएफटी मेटावर्स मून के साथ जो है यहाँ पे पार्टनरशिप हुई है bitgert की। नेक्स्ट हम बात करेंगे Cardano के बारे में। Cardano भी मार्केट के अंदर एक ऐसी क्रिप्टो बन चुकी है जिसके अंदर कुछ भी मूवमेंट ज़्यादा हो नहीं रहा है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं अच्छा खासा मार्केट कैप है। लेकिन 80% Cardano ADA investors are in the red, data shows. यूं मान के चलो कि 80% जो Cardano के इन्वेस्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं अभी तक रेड में चल रहे हैं, है ना। And 4% are at the money और breaking even on their investment, and 16% are in the money and sitting on unrealised gains. तो पूरा मामला क्या है कि ज़्यादा कुछ अभी यहाँ पे प्रॉफिट वाला दिख नहीं रहा है, क्योंकि 3.53 मिलियन Cardano के जो एड्रेसेस हैं वो आर करंटली सफरिंग लॉसेज। तो इतने एड्रेसेस अभी लॉस में हैं। Only six lakh eighty two thousand are in profit, सिर्फ छः लाख अस्सी हज़ार प्रॉफिट के अंदर चल रहे हैं। And another one lakh seventy three thousand addresses are breaking even at the current price of ADA zero point three three पर टोकन। तो बहुत ज़्यादा एडीए के प्राइस ड्रॉप हुए हैं सितंबर 2021 से। अगर मैं हम देखें, जब इसने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था सितंबर 2021 के बाद ये बहुत अच्छी तरह नीचे गिरा है। अभी तक कोई बड़ा मूव Cardano में भी हमको देखने को नहीं मिला है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉवेल के बारे में। Jerome Powell जो फेड के चेयरमैन हैं, will Powell hearing wash out Silvergate FUD from crypto market. अभी रिसेंटली आपको पता है सिल्वर गेट का क्या इशू चल रहा है मार्केट के अंदर, मतलब कुछ ऐसे इश्यूज आ जाते हैं मार्केट में जिससे मार्केट में हमको एक डंप देखने को मिल जाता है। And the hearing on the semi annual monetary policy report to the Congress featuring Federal Reserve chairman Jerome Powell schedule for Tuesday. तो यहाँ पे एक हियरिंग होने वाली है, कुछ स्पीच होने वाली है पॉवेल की। भैया Jerome Powell की स्पीच बड़ी मैटर करती है, कुछ भी वो बोल रहे हैं, कुछ भी हियरिंग कुछ भी हो रहा है, है ना। तो जहाँ जहाँ Jerome Powell का नाम आ जाए वहाँ crypto market ट्रेडर अलर्ट हो जाते हैं। और ये जो है हियरिंग होने वाली है, अगर आप देखो the hearing on the semi annual monetary policy report to the Congress will feature Federal Reserve chairman Jerome Powell testifying about the state of the US economy and the central bank monetary policy outlook for the rest of the year. तो यहाँ पे पॉवेल को लेके जो भी अपडेट आएगा, जो भी हियरिंग को लेके आएगा, जो भी ठीक है, कुछ अच्छा होगा तो मार्केट ऊपर, कुछ अगर बैड निकल के आएगा तो फिर मार्केट नीचे, ठीक है। तो थोड़ा सा ट्रेडिंग कर रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें इस चीज़ का। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाला की। गाला सेवन परसेंट पंप में चल रहा है, ग्रीन में चल रहा है कल से ही, ट्वेंटी फोर आवर से ही। और अगर आप देखोगे blue whale double zero seven nine just bought fifty two million Gala, two million dollars के गाला को बैक टू बैक यहाँ पे खरीदा जा रहा है, ठीक है। और दो मिलियन डॉलर के यहाँ पे गाला फिर से खरीद लिए हैं blue whale double zero seven nine ने। लास्ट एंड फाइनल अपडेट भी shiba inu को लेके है। Shiba Inu is back on top ten purchase token among two thousand biggest Ethereum whale in the last twenty four hour. पिछले 24 घंटे में 2000 बड़ी इथीरियम वेल्स टूट पड़ी हैं, किसके ऊपर? shiba inu के ऊपर। जी हाँ, 2000 बड़ी इथीरियम वेल्स ने यहाँ पे खरीदा है shiba inu को और अपने बैग में ऐड कर लिया है। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अगर पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो किस पे होना चाहिए वो भी बताइएगा। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।